अवलाद सो रही है, वो बच्चा के सुदरे का नो बजे तक सो रहा है, बिस्ता से उठाने ही चाही को रो रहा है, कर्मीन से खुल की सम्मर्याद बिगड़ जाती है, जादा लाड प्यार से भी अवलाद बिगड़ जाती है, बिगड़ी अवलाद सुदार ने के मसीन ग्यार तोटा नहीं है और आने स्यादी सुदा से पूसलों कि इतने आफ़त हो रही है कहने में नहीं आती आत्म ही दो रही है जमाना खराब मेंगाई बहुत हो रही है दो अरत वालों की तो आज गल्मोत हो रही है कोई घरजवाई तो नहीं है गर कावेदर किसे कहना ने चाहिए गर dit कुम ससुराल रहना चाहिए ससुराल का सारे काम करना पड़ेगा बैनोई होके साले से भी डरना पड़ेगा लाचार बन रहना पड़े कैसा जाए को दम नहीं, गर्जवाईं की इज़त होती गदे से कम नहीं, आख कुछ खबर रहती नहीं नीदा जाने के बाद, माबाब लगते हैं पूरे श्यादी हो जाने के बाद, सच्छार वालों को रबडी खिला रहा, घर वालों को लखडी दिखा रहा, जब माना या तक खराबा रहा, बाप को पूस्ता नहीं सुतुराल जा रहा, सासू की सिवा करना बहु के लिए अच्छी बात है, बहु भी एक दन सास बनेगी सच्छी बात है, पानी का चाने की आठा चानती नहीं है, खुद में अकल नहीं सासू की मानती नहीं है, शादी करके लाए तभी से आफ़त हो रही है सासू काम करती बहु सो रही है सासू भी खराब है हाँ सासू भी बहु को बेटी की तरह समझना जानती नहीं है दाखन की तरह खाउं-खाउं करती है मानती नहीं है चोगा दोहे न जहड़ो दे वो गरी पक्का बासी है जिस गर में ओरते रोज नीनाए वो गरी सत्य नहीं है ये बात घर पर जाके नहीं कि में भी नहीं कहता हूं जहड़ा हुजाता है बेरी पीने वालों के बाजु में बैठना नहीं है, कपड़े जल जाई तो फिर इतना नहीं है, बेरी पीने वालों ने कमाल कर दिया, परोसी के बिस्तर जला के धर दिया,